हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अलंकारों पे आपके लिए मैंने फिल्मी गानों के माध्यम से बहुत सारे अलंकारों पे जो वीडियो बनाए थे उनमें कुछ दोस्तों का कहना है कि जो उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार है उसमें बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि थोड़ा सा अंतर है होता है इन तीनों में, लेकिन हम कंफ्यूज हो जाते हैं और उपमा की जगह रूपक और रूपक की जगह उत्प्रेक्षा अलंकार को टिक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपके लिए स्पेशली बनाया है जिसमें इन तीनों अलंकारों को अलग-अलग तरीके से अच्छे से बहुत आसान तरीके से समझाया है। तो ध्यान से देखना पूरी वीडियो को, क्योंकि छोटी-छोटी बात आपको वीडियो के अंदर बताई जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को कर दें सब्सक्राइब इस तरह से लाल बटन दबा करके। उसके बगल में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, घंटी बना रखी है, इस घंटी को भी आप इस तरह से प्रेस कर दें तो आपके पास सारे नोटिफिकेशन हमारे आते रहेंगे। जो भी मैं आपके लिए नई वीडियो बनाऊंगा वो आपके पास आएंगे। तो चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक जिसका शीर्षक है उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार। उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा अलंकार में अंतर। तो दोस्तों ये तीनों टॉपिक ही बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। कंफ्यूज हम इन्हीं में होते हैं, बाकी अलंकार हम कर लेते हैं, लेकिन जो कंफ्यूज हैं वो इन्हीं दो तीन चार अलंकारों में होते हैं, जिनमें कि उपमा का एग्जाम्पल रहता है, लेकिन हम ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं, रूपक को टिक करके आते हैं, रूपक का रहता है तो उत्प्रेक्षा को हम टिक करके आ जाते हैं। लेकिन जब आपको इस आप इस वीडियो को देखेंगे अंत तक तो आपको ये तीनों चीज़ें मैं अच्छे से क्लियर करने वाला हूँ आज आपको। फ्रेंड्स, ये आपको हर किसी एग्ज़ाम में ये पूछे जाते हैं, चाहे CBSE का नाइन टेंथ का एग्ज़ाम हो या चाहे तो आपको कोई अन्य DSSSB या TGTPGT किसी भी लेवल का एग्ज़ाम हो, तो फ्रेंड्स आपको ये पूछा ही जाता है। अलंकार का टॉपिक रहता है और जो पूछने वाला है वो इन्हीं टॉपिक से ज़्यादा पूछता है, ताकि आप कंफ्यूज रहें और अपना आंसर गलत करके आ जाए। लेकिन फ्रेंड्स आपको ये वीडियो इसीलिए आपके लिए बनाया है ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो चलिए टाइम ज़्यादा ना लेते हुए वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। उपमा अलंकार। तो फ्रेंड्स उपमा अलंकार की अगर आपने परिभाषा देखी होगी हमारे उपमा अलंकार वाले वीडियो में, तो उसमें आपने देखा होगा कि जहां किसी व्यक्ति या वस्तु की अन्य व्यक्ति या वस्तु के गुण, आकृति एवं स्वभाव के कारण समानता या तुलना की जाए वहां उपमा अलंकार होता है। यहाँ पे एक चीज देखिए आपने, समानता या तुलना। तो फ्रेंड्स उपमा अलंकार में यही रहता है, उप समानता या उपमा, लेकिन ये रहता किसमें है तो आप ये क्लियर हो जाए कि ये उप, जो समानता और तुलना है ये उपमा, उपमेय और उपमान के बीच में रहता है। इन्हीं दोनों जो उपमेय और उपमान है, इन्हीं में तुलना की जाती है और इन्हीं में समानता दिखाई देती है। तो फ्रेंड्स, उपमा अलंकार में तुलना होती है। आप एक एक चीज़ बारीक से, आसानी से, ध्यान से देखें, इस वीडियो को पढ़ें और चाहें तो आप इस वीडियो को बीच में रोक करके कॉपी पेन से भी आप नोट कर सकते हैं किस तरह से समानता होती है। फ्रेंड्स, आप ये ना समझें कि मैं सिर्फ आपको अर्थ बताऊंगा, अंत में मैंने आपके लिए एग्जाम्पल भी रखे हुए हैं किस तरह से आप एग्जाम्पल के माध्यम से, एक ही एग्जाम्पल होगा, एक ही लाइन है, लेकिन वो लाइन किस तरह से उपमा बन जाती है, किस तरह से रूपक और किस तरह से उत्प्रेक्षा बन जाती है। तो उपमा में आपने देखा कि समानता रहती है, तुलना रहती है और वो रहती है उपमेय और उपमान के बीच में। तो दोस्तों, आप एक चीज़ ध्यान रखें कि ये जो उपमेय और उपमान है ये आपको तीनों अलंकारों में मिलेंगे, उपमा में भी, रूपक में भी और उत्प्रेक्षा में भी। इसी कारण हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो चलिए उपमा के बाद हम चलते हैं रूपक की ओर। तो रूपक को देखिए आप कि जब गुण की अत्यंत समानता के कारण उपमेय को ही उपमान बता दिया जाए, यानी उपमेय और उपमान के भेद को खत्म करके उन्हें एक ही कर दिया जाए, वहां रूपक अलंकार होता है। तो फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखें वीडियो को, बिल्कुल आप बाकी काम छोड़ करके अगर आपको अलंकार समझने हैं और विशेषकर कंफ्यूज होने वाले ये तीन टॉपिक समझने हैं, तो आप बाकी काम छोड़ करके यहाँ इस वीडियो पे फोकस करें कि उपमेय और उपमान के जो भेद हैं, अंतर है, डिफरेंस है, उसको ख़त्म करके एक कर दिया जाता है, यानी उपमेय और उपमान को एक ही कर दिया जाता है। उपमेय अलग और उपमान अलग ना करके दोनों को एक कर दिया जाता है और वो है हमारा रूपक अलंकार। फ्रेंड्स, पीछे चलते हैं, एक बार फिर से याद दिला दूं आपको, उपमा में क्या होता है, समानता या तुलना होती है दोनों के बीच में, यानी कि उपमेय भी वहाँ पे मौजूद है और उपमान भी मौजूद है, तभी हम एक दूसरे से तुलना कर सकते हैं। लेकिन रूपक में दोनों अलग-अलग ना होकर के दोनों एक ही हो जाता है, या हम ये कहें कि उपमेय को ही उपमान समझ लिया जाता है या उसे बना दिया जाता है। चलिए अगला हम बात करते हैं हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार। तो फ्रेंड्स, उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा की ओर ध्यान दीजिए, क्योंकि परिभाषा अगर हमें समझ आ जाए अच्छे से तभी हम इसके एग्जाम्पल की ओर चलते हैं और एग्जाम्पल को क्लियरली समझ सकते हैं। तो वीडियो को आप पूरा देखें, एक एक टॉपिक देखें और अंत में जो एग्जाम्पल मैंने रखे हुए हैं आपके लिए उन पे आपका फोकस ज़्यादा बनना चाहिए। तो देखिए इसका, जब अत्यंत समानता होने के कारण उपमेय में उपमान के होने की संभावना या कल्पना की जाए, वहां उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी उपमेय और उपमान है आपके पास, और बाकी जो पीछे हमने दो अलंकार पढ़े थे उनमें भी उपमेय और उपमान है, लेकिन इसमें जो अंतर है वो है संभावना या कल्पना। तो उत्प्रेक्षा अलंकार में फ्रेंड्स जो उपमेय और उपमान है उनमें जो है संभावना या कल्पना की जाती है, या उपमेय में उपमान के होने की संभावना, यानी कि हम कल्पना करते हैं, सिर्फ एक एहसास होता है हमें कि जो उपमेय है वो उपमान ही है या उपमान की तरह है, उपमान जैसा लग रहा है, तो हम सिर्फ इसमें क्या करते हैं, संभावना करते हैं, कल्पना करते हैं। तो ये हमारा है उत्प्रेक्षा अलंकार। तो फ्रेंड्स इसके एग्जाम्पल की ओर ले चलते हैं आपको, एग्जाम्पल से आपको और भी अच्छे से समझ आने वाला है किस तरह से एक ही एग्जाम्पल तीनों काम करता है। तो फ्रेंड्स जैसे उपमा में एग्जाम्पल है कि मुख चंद्रमा के समान सुंदर है या समान है। तो यहाँ पे आप दो चीजें देख सकते हैं, एक है मुख और दूसरा है चंद्रमा। तो फ्रेंड्स मुख क्या है इसमें आपको बता दिया मैंने, पहले भी आपने पिछली वीडियो भी देखी होगी, तो आपको खुद ही बता देना चाहिए कि जो मुख है आपका वो उपमेय है और जो चंद्रमा है वो है आपका उपमान। तो चंद्रमा आपका उपमान है और मुख आपका उपमेय है, क्योंकि मुख की तुलना हम कर रहे हैं चंद्रमा से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मुख भी है और चंद्रमा भी है, दोनों की तुलना हो रही है, दोनों का एक दूसरे के से समानता दिखाई जा रही है। तो यहाँ पे आपका हो गया उपमा अलंकार। अब दूसरा चलते हैं हम रूपक पे। तो रूपक में देखिए कि मुख ही चंद्र है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मुख ही चंद्र है का मतलब जो मुख है वो इतना सुंदर है कि वो चंद्र ही है। तो दोनों को एक कर दिया है, मुख और चंद्र को एक कर दिया है, या कहें कि मुख में चंद्र का आरोप कर दिया है। तो यहाँ पे आपका रूपक अलंकार है। सेम लाइन थी, लेकिन रूपक में किस तरह से आपके पास आ, आ सकती है लाइन और उपमा में किस तरह से आएगी, इस तरह से आप उत्प्रेक्षा में देखिए कि मुख मानो चंद्र है। तो यहाँ पे एक तो आपने ये नोट किया होगा, अगर आपने पिछली वीडियो देखी होगी उत्प्रेक्षा वाली, तो यहाँ पे देखो मानो शब्द आया है, तो आप क्लियर समझ जाए कि मानो उत्प्रेक्षा में। लेकिन ये तो रहा ट्रिक, आप अगर अर्थ समझ गए तो आपको ट्रिक की भी बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने तीनों को अच्छे से समझ लिया कि मुख मानो चंद्र है, तो फ्रेंड्स मुख यहाँ पे क्या है, उपमेय है, और चंद्र है वो उपमान है। तो मुख चंद्रमा का, चंद्रमा के जो की कल्पना की गई है मुख में, तो उपमेय में उपमान की कल्पना संभावना कर रहे हैं। तो ये आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है, जहाँ पे उपमेय में उपमान की जो संभावना या कल्पना करते हैं। यहाँ पे देखो मुख चंद्रमा के समान नहीं कहा और ना ही मुख और चंद्र को एक किया है, लेकिन मुख को ऐसा लग रहा है मानो मुख नहीं चंद्र है। तो यहाँ पे संभावना या कल्पना की गई है। एक एग्जाम्पल आपके लिए मैंने होमवर्क के लिए तौर पे रखा हुआ है, इसको समझिए आप। उपमा का मैंने एग्जाम्पल आपको लिख दिया है कि उसके बाद रेशम की तरह मुलायम है। तो आप फ्रेंड्स इसमें सबसे पहले आप उपमे छाटिए। तो उपमे क्या है आपका? उपमे है आपका बाल, जो आपके बाल हैं उपमे है, और जो रेशम की तरह मुलायम है तो रेशम है आपका उपमान। तो ये आपको मैंने इतना क्लियर कर दिया है, उपमेय उपमान बता दिया है कि उसके बाल उसकी तरह, तो उसके बाल उसकी तरह रेशम की तरह मुलायम हैं। तो फ्रेंड्स अभी आपने इसी एग्जाम्पल को लेकर के जो रूपक हैं इसको भी आपने कॉपी पेन लेके थोड़ा सा दो पाँच मिनट में आप समझ जाएंगे। जब आप ऊपर इसमें जो है उपमेय उपमान को एक कर देंगे तो आपको आपका रूपक हो जाएगा। जहाँ पे आपको संभावना लगे उपमेय में उपमान की, वो आपकी उत्प्रेक्षा ही। जानबूझ के मैंने आपके लिए होमवर्क रखा हुआ है ताकि आप इस अलंकार को, इन तीनों को अच्छे से समझ लोगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ आया होगा। अगर आपको रूपक और उत्प्रेक्षा जो मैंने एग्जांपल दिया इसको समझ ना आए, कंफ्यूज हो, तो आप कमेंट्स बॉक्स में भी हमें बता सकते हैं।